हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। तो कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि आपका अच्छा समय कब आएगा, आपका इंतज़ार कब ख़त्म होगा, आखिर जीवन में खुशियाँ कब आएगी, ये बेचैनी, ये घबराहट कब ख़त्म होगी। बस उसी के लिए आज की वीडियो आपके लिए बहुत खास और बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें।
चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। स्क्रीन पर देखिए, सबसे पहले आप बहुत ध्यान से वीडियो को सुनिएगा और समझिएगा, बिल्कुल लोड नहीं लेना, टेंशन नहीं लेना है। दो नंबर्स आपको दिखाई देंगे, फर्स्ट होगा 49, सेकंड होगा 34। इन दोनों में से जो भी नंबर आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, आपको अच्छा लगे, आपको पसंद आए, आप उस एक नंबर को चूज़ कर लें। फिर हम देखेंगे कि आखिर Tarot कार्ड आपके लिए क्या कहना चाहते हैं, यूनिवर्स की तरफ से आखिर क्या संकेत है, क्या कहना चाहते हैं ईश्वर आपसे। तो सबसे पहले जिन्होंने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। इसी के साथ वीडियो को शेयर करें ताकि और भी किसी की कोई प्रॉब्लम हो तो वो सॉल्व हो सके। बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। वीडियो को काफ़ी हद तक आप लाइक करिएगा। इसी बीच अगर अपने कोई दिल के क्वेश्चंस हैं, कुछ सवाल है, कुछ आप हमसे कहना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी बीच कमेंट सेक्शन में आप यह भी बताइएगा कि हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी, आपके ऊपर रेजोनेट हो या नहीं हो। देखिए दोस्तों, इसे एक एंटरटेनमेंट के तौर पर लीजिएगा। अगर फर्स्ट नंबर आप पर रेजोनेट नहीं हो रहा है तो आप एक बार सेकंड नंबर को भी चूज़ कर लीजिए, सेकंड नंबर को भी आप सुन लीजिए। हो सकता है आपने बाय मिस्टेक फर्स्ट नंबर को चूज़ कर लिया हो। तो चलिए अब वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, देख लेते हैं सबसे पहले कि क्या होने वाला है आपके साथ।
फर्स्ट नंबर की बात करें, जिन्होंने भी फर्स्ट नंबर चूज़ करा है तो देख लेते हैं कि आपके जीवन में आखिर कौन सी खुशियाँ आने वाली है, आपका अच्छा समय कब शुरू होने वाला है और किस तरह से आपके जीवन में खुशियाँ आने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं, बिना किसी देरी के आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। कार्ड आखिर क्या कह रहे हैं, क्या फीलिंग्स आ रही है आपके लिए। तो सबसे पहले जो फीलिंग्स आ रही है दोस्तों, वो यही बता रही है कि आपके जीवन में फ़िलहाल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, फ़िलहाल बहुत ज़्यादा टेंशन चल रही है, जो कहीं ना कहीं आपकी बर्बादी का कारण हो सकती है। तो आपको इसीलिए बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा घबराना नहीं है, बहुत ज़्यादा सोचने से आपको बचना है और इसी बीच ईश्वर के ऊपर छोड़ देना। अगर आपको ईश्वर पर भरोसा है तो आपको ज़्यादा लोड नहीं लेना है, ठीक है। और इसी के साथ एक चीज़ और बोलना चाहूँगी दोस्तों कि मेडिटेशन और प्रार्थना का जरिए आप नकारात्मक सोच को बदलें, क्योंकि जो नेगेटिविटी आपके ऊपर हावी हो रही है, जो नकारात्मकता आपके ऊपर हावी हो रही है, कहीं ना कहीं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकती है, बहुत ज़्यादा टेंशन क्रिएट कर सकती है। तो आपको सबसे पहले अपनी नेगेटिविटी को चेंज करने की ज़रूरत है। इसके बाद आपके जीवन में बहुत अच्छा समय शुरू हो रही है, तो ज़्यादा लोड ना लें, टेंशन ना लें, ईश्वर बहुत जल्दी आपकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करेगा। और हम भी प्रार्थना करेंगे कि इस वक्त जो हमारी वीडियो को सुन रहे हैं, ध्यान से समझ रहे हैं, भगवान उनकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करे और जल्द ही उनके जीवन में अच्छा समय आए। और अच्छा समय कैसे, कब आए, इसके लिए आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है, अच्छी सोच रखनी है, सबकी मदद करनी है और जीवन में कभी कोई ऐसा कार्य नहीं करना है जो कि आपके लिए भी गलत हो और सामने वाले के लिए भी गलत हो। अच्छा समय ज़रूर आएगा, हमारे हाथ में है कि हम अच्छा समय कैसे लाएं। अगर जीवन में हमें कुछ करना है तो बहुत जल्द आपके जीवन में खुशियाँ आने वाली है, इसलिए ज़्यादा लोड ना लें, ज़्यादा टेंशन ना लें। आपका इंतज़ार बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। बहुत जल्द आपकी लाइफ में रिलैक्सिंग आप फील करेंगे। काफ़ी अच्छा समय अब शुरू होने वाला है, एक अच्छी फीलिंग्स आ रही है आपके लिए। बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो बहुत जल्दी आप आगे बढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहले तो आप आध्यात्मिक बातों से जुड़ें, जिससे क्या होगा कि आपके काम जो हो रहे हैं वो आसानी से आगे बढ़ेंगे। खुद पर आपको विश्वास रखना होगा। पुरानी जिन बातों के कारण, आपके पुराने पास्ट के कारण जिस तरह से आपको तनाव है, उन्हें दूर करने की कोशिश आपको करनी होगी, क्योंकि जितना आप पास्ट में जाने की कोशिश करेंगे उतना ज़्यादा आप टेंशन्स लेंगे और उतना ज़्यादा आपको प्रॉब्लम क्रिएट होगी। गुस्से को दूर करने के लिए दूसरों की गलतियों को माफ़ करना सीखें। अगर आपको किसी के ऊपर गुस्सा आ रहा है तो आप उसे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि माफ़ करने में आपका खुद का टेंशन दूर होगा, सामने वाले को भी अच्छा फील होगा और ज़्यादा लोड भी नहीं होगा। तो हमें सबसे पहले तो माफ़ करना सीखना है। जैसा अवसर आपको प्राप्त हो रहा है उसके बारे में जब तक पूरी जानकारी नहीं मिले तब तक आप आगे ना बढ़े। लाइफ में बहुत जल्दी आप आगे बढ़ेंगे। थोड़ा सा अपनी सोच को सुधारने की ज़रूरत है। रिलेशनशिप भी बहुत जल्दी आपकी स्ट्रांग होगी, लेकिन जो सोच है वो आपकी तालमेल नहीं बिठा पा रही है। लोगों के दबाव से खुद को दूर रखें और ज़रूरी निर्णय जो है वो सोच समझ कर ले। सीमित विचारों के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं, जो कि आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। थोड़ा अपने सोचने के दायरे को आप बढ़ाएँ और पॉजिटिव सोचने की कोशिश करें। सबके लिए अच्छा सोचें, लाख भले कोई आपके लिए कितना ही गलत कर रहा है, आप कोशिश करें ना एक बार पॉजिटिव सोचने की। वीडियोस देखें, मोटिवेशनल वीडियोस देखें, ध्यान करें, मेडिटेशन करें, इससे बहुत फ़ायदा होगा। नए अनुभव के लिए खुद को तैयार रखें। भले ही आपको घर से दूर रहना पड़े, लेकिन नेगेटिविटी से आप बचें। जितना नेगेटिविटी आपके आसपास रहेगी उतना ज़्यादा आपके जो माहौल है घर का वो ख़राब हो सकता है। मार्केटिंग से जुड़े लोगों को स्पष्टता ना होने से दिक्कतें आएगी, तो थोड़ा सा मार्केटिंग में जब तक नॉलेज ना हो तब तक उस वर्क में आप हाथ ना बढ़ें। जिन बातों पर आपका नियंत्रण है केवल उनके बारे में आप सोचें, योजना पर काम करें। जो लक्ष्य आपके लिए सही है, इम्पॉर्टेंट है, उसे प्राप्त करने के लिए जीवन में हो सकता है कुछ बदलाव करना पड़े तो ज़रूर करें। किसी भी नए काम की शुरुआत थोड़ी सी दिक्कत देगी, लेकिन नेगेटिविटी ना आने दे, सब कुछ ठीक होगा। शुरुआत में कठिनाइयाँ होगी, समस्याएँ आएगी, लेकिन फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा और एक दिन एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर आप जाकर के पहुँचेंगे जिसके बारे में आपने कभी अंदाज़ा भी नहीं लगाया होगा। जीवन में बहुत जल्दी आगे पहुँचेंगे, बहुत जल्दी लाइफ में एक ऐसा मोड़ आएगा जो आपकी लाइफ को पूरी तरह से बदल देगा, पूरी तरह से चेंज कर देगा। तो जीवन में हमेशा आगे बढ़ना है। तो फ़िलहाल पैसों की आवक आपकी बढ़ने वाली है, चिंता ना करें। आगे चलकर आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है और बहुत सारे सपने आपके पूरे होने वाले, बहुत सारी इच्छाएँ, बहुत सारे इंतज़ार आपके ख़त्म होने वाले। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है, आपके लिए देख लेते हैं क्या लिखा है, किस्मत में अच्छा समय कब आएगा, आपका इंतज़ार ख़त्म कब होगा। तो बहुत जल्दी आपका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है, ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो टेंशन ना लें, बहुत अच्छा समय आपके जीवन में अब शुरू होने वाला है, काफ़ी कुछ लाइफ चेंजेस होने वाली हैं। टेंशन फ्री रहें, जीवन में आगे बढ़े और हमेशा लोड लेना छोड़ दें। जितना ज़्यादा आप लोड लेंगे, जितना ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी, तो टेंशन फ्री रहें, ज़्यादा लोड ना लें। देखिए, जिन बातों पर आपका नियंत्रण है केवल उनके बारे में ही आप सोच विचार करें। नए काम की शुरुआत बहुत जल्द होगी, करियर को नई दिशा भी मिलने वाली है, नए लोगों के साथ मेल मिलाप होने वाला है। करियर से जुड़े जो अवसर आपको प्राप्त हो रहे हैं उन्हें बिना सोचे समझे स्वीकार ना करें। निर्णय चाहे व्यक्तिगत हो या करियर से जुड़ा हो, आपको एक बात पर बारीकी से सोचना होगा, ठीक है। परिचित लोगों से मिल रहे अवसर पर ध्यान जरूर दें। किसी व्यक्ति के लिए चाह होने के बाद भी रिलेशनशिप के लिए पूरी तरह से तैयार ना होने से लव लाइफ में बाधा आ सकती है, तो कहीं ना कहीं ऐसे लोगों से सावधान रहे जो तुरंत पलट जाते हैं। परिस्थिति को केवल अपने ही नज़रिए से देखें। इससे क्या हो रहा है कि आप परिस्थिति को अपने नज़रिए से देख रहे हैं, अन्य लोगों के विचारों को आप समझ नहीं पा रहे हैं। आपको परिस्थिति को सामने वालों के नज़रिए से अगर आप देखेंगे तो आपको कंडीशन भी समझ में आएगी, गुस्सा भी नहीं आएगा और पॉजिटिविटी भी बनी रहेगी। मानसिक रूप से कई तकलीफ़ें आपको इसीलिए हो रही है क्योंकि आप अपने नज़रिए से परिस्थिति को देख रहे हैं, ठीक है। मित्रों का आपके लिए बदलता हुआ बर्ताव भी आपके लिए तकलीफ़ का कारण बन रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। काम संबंधित टारगेट बहुत जल्दी आपका पूरा होगा और कहीं ना कहीं भागदौड़ बढ़ती हुई नज़र आ रही है। मानसिक और शारीरिक थकान भी हो रही है, लेकिन केवल काम पर ध्यान दें। जिन बातों से दुविधा हो रही है उन्हें वो सुलझेगी ज़रूर। और अगले कुछ दिनों में बहुत जल्दी खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आएगी। जो इंतज़ार था वो ख़त्म होगा, लाइफ में बहुत जल्दी आप आगे बढ़ेंगे। टेंशन ना लें, रिलैक्स रहें। पुराने कर्ज को ख़त्म करने के लिए किए गए काम में सफलता मिलेगी। पैसों से संबंधित लेन देन करते समय जागरूक रहें। दूसरों की गलती को आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा। आपके द्वारा बोली गई बातें परिवार के लिए मानहानि का कारण बन सकती हैं। आपके द्वारा किए गए प्रयत्नों की वजह से व्यक्तिगत समस्याएँ दूर होगी। जिन लोगों की संगत से नेगेटिविटी बढ़ रही है उनसे दूर रहें।
यदि किसी व्यक्ति के साथ मतभेद हो रहे हैं तो उनके साथ के रिश्तों को सुधारें, कुछ बदलाव खुद के अंदर भी लाएं, इस बात को समझें। और जिस प्रकार से समस्याएं अचानक से उत्पन्न हुई है उस प्रकार से अचानक से दूर भी होगी। अपने जीवन में धीरे धीरे बदलाव करें। जिन बातों के लिए आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है थोड़ा सा रुक जाएं। अपनी बड़ी इच्छा अगर आपको पूरी करनी है तो खुद में क्या बदलाव करना है ये भी आप जानें, क्योंकि इच्छाएं जब भी पूरी होती है, जब हम परिवर्तन करते हैं जीवन में, तब हम आगे बढ़ते हैं। परिवर्तन बहुत ज़रूरी है। जैसे जैसे जीवन में परिवर्तन होगा वैसे वैसे आप लाइफ में आगे बढ़ेंगे। जिन बातों के कारण नेगेटिविटी आ रही है उन्हें सुधारें। आपके द्वारा की गई मेहनत के कारण बदलाव नज़र आएगा। कौन से रिश्ते और लोग आपके लिए महत्वपूर्ण हैं ये जानें, और परिस्थिति चाहे जितनी भी कठिन हो उसका हल भी निकालें, इस बात का ध्यान रखें। फिलहाल किसी भी प्रकार का बदलाव नज़र नहीं आएगा, लेकिन हौसलों की वजह से प्रयत्न जारी रखें। अधिकतर बातों को पैसों के ज़रिए सुलझाएं, खुद को तनाव से बचाएं। विचारों में बदलाव आएगा तो आपका व्यक्तित्व बदलेगा और काफ़ी कुछ चेंजेस आपके जीवन में आपको देखने को मिलेंगे। तो रिलैक्स रहें, टेंशन फ्री रहें, जो होगा अच्छे के लिए होगा, ज़्यादा सोच विचार ना करें और लाइफ को अच्छे से जिए। और काफ़ी जल्दी आपका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है, जीवन में आप आगे बढ़ने वाले, बहुत सारे टेंशन्स आपके दूर होने वाले हैं और बहुत जल्दी आपकी लाइफ एक नए मुकाम पर आने वाली है। तो रिलैक्स रहें, टेंशन फ्री रहें, जीवन में आगे बढ़ें। वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।